नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में जीके जीएस currentaffair के साथ कंप्यूटर के प्रश्नों का भी समावेश किया गया है। इसलिए ये वीडियो Ssc dp के अलावा ssc gd के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो कंप्लीट देखिएगा, इनको स्किप मत करिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्नों का सिलसिला शुरू करते हैं। पहला प्रश्न इजरायल से संबंधित है। देखिए, इजरायल और हमास का जो मुद्दा है इसमें चर्चा में बना हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन जो मैंने इंक्लूड किया है वो है कि इजरायल की मुद्रा का नाम क्या है, ठीक है। मैं चाहता हूं कि मेरे साथ आप भी जो है कॉपी कलम लेके बैठिए और प्रश्नों का आंसर करते चलिए और लास्ट में देखिएगा कितने प्रश्न आप सही कर पाए, कमेंट करके जरूर बताइएगा, इससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है इजरायल की मुद्रा का नाम क्या है। इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर डी। अगर आपने डी पर टिक किया है, ऑप्शन नंबर डी सेकेल, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। वहीं अगर हम इजराइल की राजधानी की बात करें तो इजराइल की राजधानी है तेल अबीब। प्रधानमंत्री कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, सारे सारे क्वेश्चन लगभग रिपीटेड हैं, कुछ क्वेश्चन नए मैंने लिए हैं, बनाए हैं currentaffair के हिसाब से, ठीक है। ये क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ ये रिपीटेड क्वेश्चन है। गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है, गंगा के ऊपर क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र के ऊपर क्वेश्चन अक्सर आता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपने अगर टिक किया है पद्मा, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, ठीक है। गंगा को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। देखिए, गंगा और ब्रह्मपुत्र की जो संयुक्त जलधारा है उसे हम बांग्लादेश में मेघना के नाम से जानते हैं, ठीक है। और एक चीज और जान लीजिए, ब्रह्मपुत्र जो है तीन देशों में होके बहती है। कौन कौन से तीन देश? चीन, भारत और बांग्लादेश से होकर के ब्रह्मपुत्र प्रभाव, प्रभावित होती है। इसलिए अक्सर आपसे पूछा जाता है कि फला देश में चीन का क्या, फला देश में ब्रह्मपुत्र का क्या नाम है, बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र क्या कहते हैं, ठीक है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र क्या कहते हैं, चीन में क्या कहते हैं, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र नदी को चार अलग-अलग नामों से जाना जाता है, नाम जान लीजिए क्योंकि अक्सर ये पूछा जाता है, ठीक है। तो तीन का जो, चीन का जो तिब्बत पठार है वहां पर इसको सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। अरुणाचल प्रदेश में दिहांग बोलते हैं, ठीक है। असम में ब्रह्मपुत्र, ये आप जानते ही होंगे, और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र क्या बोलते हैं, जमुना नदी बोला जाता है, ठीक है। तो ये फैक्ट भी जो बता रहा हूँ इसको ध्यान में आपको रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, जनवरी 2023 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष भारत आए, उनका नाम क्या है, ठीक है।
तो अगर ऑप्शन नंबर ए पे आपने टिक किया है सबा करोशी, ठीक है, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। आपको एक चीज यहाँ क्लियर कर दूं कि सबा करोशी जो है इस समय वर्तमान में अध्यक्ष नहीं है। आप जो है सतहत्तरवें मतलब सेवेंटी सेवन्थ अध्यक्ष थे संयुक्त राष्ट्र महासभा के। वर्तमान जो सचिव हैं वो हैं एंटोनियो गुलारेश, ठीक है, और वर्तमान जो अध्यक्ष हैं मतलब अठहत्तरवें जो अध्यक्ष हैं 2023-24 के जो अध्यक्ष हैं वो हैं डेनिस फ्रांसिस। त्रिनिदाद और टोबैगो के राजनयिक हैं डेनिस फ्रांसिस जो है ये वर्तमान संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष हैं, ठीक है। अच्छा, संयुक्त राष्ट्र सभा की स्थापना कब हुई? 1945 में, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र के पहले महासचिव कौन थे? ये थे ट्रिग्बी ली, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, हमास के ऊपर क्वेश्चन है। हमास के ऊपर क्वेश्चन पिछले दिनों एमटीएस एग्जाम में आया हुआ था, ठीक है, तो आ सकता है, फुल फॉर्म आपसे पूछा गया था हमास का, ठीक है। तो हमास का गठन कब हुआ, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए टिक किया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए अगर आपने टिक किया है नाइनटीन फोर्टी, नाइनटीन एट्टी सेवन, उन्नीस सौ सतासी, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। हमास क्या है? हमास जो है एक इस्लामिक रेजिस्टेंस मूवमेंट के नाम से इसको जाना जाता है। अरबी में इसको बोलते हैं हरकत अल मुकावामा अल इस्लामिया। हमास का पूरा नाम क्या है? हरकत अल मुकावामा अल इस्लामिया, ठीक है। और शॉर्ट फॉर्म इसको जो बोला जाता है इसको कहते हैं इस्लामिक रेजिस्टेंस मूवमेंट के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, मणिपुर में लोकटक क्या है? मणिपुर में लोकटक क्या है? नदी है, पर्वत है, झील है या नृत्य है, क्या है? ऑप्शन नंबर अगर आपने सी टिक किया है तो बिल्कुल एकदम राइट आंसर आपका है झील है। लोकटक क्या है? एक झील है, ठीक है। और अपनी तरह की जो है ये क्या है, विश्व में एक अलग प्रकार की झील है। क्यों? क्योंकि इस झील की सतह पर जो है तैरते हुए वनस्पति हैं और मिट्टी से बने हुए द्वीप के लिए ये प्रसिद्ध है, ठीक है। मतलब इस झील के सतह पर, पानी के सतह पर जो है मिट्टी है और मिट्टी के ऊपर वनस्पतियां हैं, उसके ऊपर लोग रहते हैं, सोच लीजिए, और वो तैरता रहता है, ठीक है। तो जो वनस्पति हैं, ये जो द्वीप है मिट्टी के, उनको कुंदी कहा जाता है, ठीक है। इस झील का जो टोटल क्षेत्रफल है वो है 280 वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये झील कहाँ है? ये मणिपुर के चूड़ाचांदपुर जिले में स्थित है। देखिए मणिपुर के ऊपर क्वेश्चन मैंने इसलिए इंक्लूड किया है, टोटल पूरा डिटेल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मणिपुर भी क्या है, चर्चा में बना हुआ है, हॉट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, इसलिए ध्यान में रखिएगा। जो भी मणिपुर क्वेश्चन जो भी बन सकता है उसको जरूर ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
अच्छा चलिए नेक्स्ट बात बता दूं आपको जो है कि ये जो झील है, कौन सी झील? लोकटक झील। ये मीठे और ताजे पानी की इस झील में दुनिया का इकलौता तैरता हुआ नेशनल पार्क है। ठीक है, उस नेशनल पार्क का नाम क्या है? केबुल लामजाओ। ठीक है, अक्सर पूछा जाता है दुनिया का इकलौता तैरता हुआ नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है। क्या नाम है? केबुल लामजाओ। ठीक है, और दूसरी चीज, यहाँ पर एक हिरण पाया जाता है जिसको संघाई हिरण बोलते हैं। ये नाचने वाला हिरण है और ये मणिपुर का क्या है? राजकीय पशु है। ठीक है, संघाई हिरण को मणिपुर का राजकीय पशु का दर्जा दिया गया है। ठीक है, और दूसरा जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से, यहाँ से दो नदियां निकलती हैं झील से, उनको बोलते हैं कहुगा और इम्फाल नदी। ठीक है, तो कहुगा और इम्फाल नदी यहाँ से निकलती हैं। तो जो भी क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से, सारे क्वेश्चन लगभग मैंने आपको करा दिए हैं। ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स से, कंप्यूटर डेटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? मेरे जो भाई दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, ये क्वेश्चन उनके लिए है। कंप्यूटर डेटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए अगर आपने टिक किया है बिट, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। कंप्यूटर डेटा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? बिट होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कैरेक्टर फॉर्मेटिंग विकल्प नहीं है? कैरेक्टर फॉर्मेटिंग विकल्प नहीं है। देखिए, इफेक्ट, अंडरलाइन और फॉन्ट स्टाइल, ये तीनों क्या हैं? ये वर्ड कैरेक्टर फॉर्मेटिंग विकल्प हैं। लेकिन इंडेंटेशन जो होता है, ठीक है, इंडेंटेशन ऑप्शन नंबर जो डी है, अगर आपने टिक किया है इंडेंटेशन तो आपका ये राइट आंसर है। इंडेंटेशन का इस्तेमाल हम पैराग्राफ में करते हैं, आपने देखा होगा ना, जो है पैराग्राफ में जो अलाइनमेंट करते हैं, मतलब ऐसे ऐसे, ठीक है, फिर जो है ऐसे ऐसे या बीच में, ठीक है, ऐसे ऐसे जो करते हैं, ये क्या है? वही इंडेंटेशन है, ये पैराग्राफ में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट, सिजदा एवं पैबोस प्रथा किसने शुरू किया? सिजदा एवं पैबोस प्रथा किसने शुरू किया? अगर आपका ऑप्शन नंबर बी आपने टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, बलबन, गयासुद्दीन बलबन। ठीक है, गुलाम वंश का शासक गयासुद्दीन बलबन, जिसने सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत की। सिजदा मतलब झुक करके सलाम करना, पैबोस मतलब चरणों को चूमना। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन तो ये हो गया। अब इसका अपोजिट जो क्वेश्चन बनता है कि इस प्रथा को, ठीक है, किसने खत्म किया? लगभग ये प्रथा जो थी बड़ी कुप्रथा थी ये, ठीक है, ये प्रथा क्या थी? कुप्रथा थी। पैरों को चूमना था, झुक करके एकदम पूरा झुक करके प्रणाम करना था, सलाम करना था। ठीक है, तो इस प्रथा पर प्रतिबंध जो है सबसे पहले शाहजहां ने लगाया। ठीक है, मुगल शासक शाहजहां ने इस पर सबसे पहले प्रतिबंध लगाया और औरंगजेब ने इस प्रथा को पूरी तरह से क्या किया? खत्म कर दिया। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन, किस हड़प्पाकालीन स्थल से खेत जुताई और कृषि संबंधी कार्यों के साक्ष्य मिले हैं? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी पे टिक किया है कालीबंगा, तो आपका आंसर क्या है? बिल्कुल राइट है, कालीबंगा इसका राइट आंसर है। Question number टेन, अच्छा कालीबंगा के बारे में आपको और बता दूं जो है ये जो स्थल है ये लुप्त होने के कगार पर है, ठीक है, अस्तित्व इसका खत्म होने वाला है, ठीक है। Question नंबर टेन, भारत में प्रथम मुगल सम्राट कौन था? अब इससे आसान क्वेश्चन क्या मिल सकता है, ठीक है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी टिक किया है, ऑप्शन नंबर सी बाबर, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अलेवन, किस राज्य के प्रबंधन में राजा को अष्ट प्रधान नाम का मंत्री परिषद मदद करता था? ठीक है, अकबर के दरबार में कौन थे? नवरत्न थे। तो अष्ट प्रधान किसके दरबार में थे वो आपको बताना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी अगर आपने टिक किया है शिवाजी, तो आपका आंसर क्या है? बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए मैं डिटेल बता देता हूं आपको जो है, ठीक है। मराठा शासक छत्रपति शिवाजी महाराज के सलाहकार परिषद को अष्ट प्रधान कहा जाता है, ठीक है। अब अष्ट प्रधान में कौन कौन लोग थे वो बता, वो जान लीजिए आप। पेशवा, अमात्य, ठीक है, पेशवा थे, अमात्य थे, वाक्यान्वीश थे, सुमंत थे, सुरुनवीस थे, सैरेनौबत थे, पंडित राव थे, न्यायाधीश। ये कुल मिला के आठ पद होते थे जो शिवाजी को सलाह देने का काम करते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बंगाल विभाजन कब हुआ? इसके ऊपर क्वेश्चन घुमा फिरा के बनता है, ठीक है। तो बंगाल का विभाजन कब हुआ? सीधा सीधा आंसर तो इसका ऑप्शन नंबर ए आपने अगर टिक किया है तो बिल्कुल आपका आंसर राइट है, उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, ठीक है। अब देखिए बंगाल विभाजन के ऊपर अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कब हुआ, तो बता दी मैंने, किसके कार्यकाल में हुआ था, किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था। तो उसमें भारत का जो वायसराय था वो था करजन, ठीक है। करजन ने जो है बंगाल को विभाजित करने की घोषणा की थी बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को, ठीक है। बाद में विरोध के चलते जो है उन्नीस सौ ग्यारह में लॉर्ड हार्डिंग ने इसको निरस्त कर दिया। तो फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। Question number thirteen, question number thirteen क्या है? भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार जाति आधारित गणना कब हुई? ठीक है, देखिए इस टाइप का क्वेश्चन, मतलब जाति आधारित जनगणना की ये जो टॉपिक है ये हॉट बना हुआ है, चर्चा में बना हुआ है। क्यों? क्योंकि पिछले वीडियो मैंने क्वेश्चन कराया था कि वो कौन सा राज्य है भारत का, वो पहला राज्य कौन सा है जिसने जाति आधारित जनगणना या सर्वे जारी किया है, तो बिहार है, ठीक है। इस क्वेश्चन के बारे में चर्चा मैंने आपको किया था जो है। अब उसी पे देखिए क्वेश्चन बन रहा है, ये हो सकता है कि ये स्टैटिक जीके में पूछ ले, पिछला क्वेश्चन जो है currentaffair में ना आए, स्टैटिक जीके में आ जाए कि भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार जाति आधारित जनगणना कब हुई थी।
तो ऑप्शन नंबर अगर आपने बी टिक किया है 1931, तो आपका आंसर क्या है? बिल्कुल राइट है। देखिए, आज़ादी के बाद जो जनगणना हुई थी उसमें केवल एस सी एस टी की जनगणना हुई थी। ठीक है, जाति आधारित गणना की अगर बात करें तो आज़ादी के बाद जाति आधारित जनगणना हुई थी, लेकिन केवल एस सी एस टी की हुई थी, उसके बाद नहीं हुई जाति आधारित जनगणना हुई, लेकिन ये कास्ट बेस्ड सेंसस नहीं हुआ। ठीक है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है कि आज़ादी के बाद जो कास्ट बेस्ड सेंसस हुआ था वो केवल एस सी एस टी का हुआ था। ठीक है, तो बिहार वो पहला राज्य है जिसने कि पहली बार जाति आधारित सर्वे किया है। वो जनगणना इसको नहीं बोल सकते हैं क्योंकि संविधान के अनुकूल नहीं है ये शब्द, तो सर्वे बोला जा रहा है कि जाति आधारित उन्होंने क्या किया है, सर्वे किया है। उसके हिसाब से बिहार में यादवों की संख्या सबसे ज़्यादा है। ठीक है, परसेंटेज उन्होंने डिटेल पूरा रिलीज किया है। ठीक है, मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। ठीक है, फिलहाल मैं बात करते हैं कि भारत में राष्ट्रीय स्तर पर पहली बार जाति आधारित गणना कब हुई थी? तो मतलब सभी जातियों की गणना हुई थी। कब हुई थी ये? 1931 में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 14, राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी अगर आपने टिक किया है देहरादून, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, बी। ठीक है, राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये देहरादून में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 15, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, बार बार पूछा पूछा जाता है, हॉट क्वेश्चन है। ठीक है, तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी पर टिक किया है, ऑप्शन नंबर डी पर टिक किया है आपने, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी पे अगर आपने टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल क्या है, राइट है। ठीक है, कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। कौन से वो आठ राज्य हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, देखिए कर्क रेखा का एक दूसरा नाम है उत्तर रेखा भी इसको कहा जाता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा आप। क्वेश्चन नंबर 16, किस वर्ष को भारतीय जनगणना का महान विभाजक वर्ष माना जाता है? किस वर्ष को भारतीय जनगणना का महान विभाजक वर्ष माना जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी टिक किया है 1921, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, आंसर नंबर बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 17, भारत का दक्षिणम स्थान इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? भारत का जो दक्षिणम बिंदु है उसको इंदिरा पॉइंट कहते हैं, वो कहाँ पर स्थित है आपको ये बताना है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए टिक किया है अंडमान, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? ऑप्शन नंबर बी, अगर आपने टिक किया है सुपीरियर झील तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19, सिंधु नदी का उद्गम स्थल कौन सी झील है? ठीक है, सिंधु नदी का उद्गम स्थल कौन सी झील है? ऑप्शन नंबर सी अगर आपने टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, मानसरोवर झील। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कहाँ बर्फ के ग्लेशियर पाए जाते हैं? बर्फ के ग्लेशियर तो सियाचिन में भी मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ जो ऑप्शन दिया है अंटार्कटिका, हिमालय, पहाड़ों पर, झीलों में, कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए अंटार्कटिका, ये इसका राइट आंसर है। अंटार्कटिका में क्या है? बर्फ के ग्लेशियर पाए जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21, सौर मंडल की खोज किसने की? ठीक है, अगर ऑप्शन नंबर आपने किस पे बी पर टिक किया है, कोपरनिकस, ऑप्शन नंबर बी अगर आपने टिक किया है कोपरनिकस तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। ठीक है, अगला क्वेश्चन भी सौरमंडल से ही संबंधित है। सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी, हाँ जी बिल्कुल right, option number C Ganymede. ठीक है, ये बृहस्पति का चंद्रमा है। ठीक है, और सबसे बड़ा ये उपग्रह भी है। ठीक है, गैनीमेड। ठीक, क्वेश्चन नंबर 23, सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? ठीक है, तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी टिक किया है शुक्र ग्रह तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। शुक्र ग्रह जो है सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। ठीक है, लास्ट के क्वेश्चन मैंने लगभग सारे सारे क्वेश्चन ज्योग्राफी से ले लिए हैं। ठीक है, चलिए क्या है क्वेश्चन नंबर 24, सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह कौन सा है? सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी अगर आपने टिक किया है बुध, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। ठीक है साथियों, टोटल 24 क्वेश्चन मैंने कराया आज की वीडियो में। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा, और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है, और इस वीडियो को अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल पर जाके ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे जाके मुझे मैसेज करिएगा तो पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, पूरा वीडियो आपने देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।